Hello everyone, welcome to my channel Study Bazaar. तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग वाईफाई स्टडी पर जो ऑल इंडिया मॉक टेस्ट हुआ था एनटीपीसी का, उसके मैथ के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों ने उस टेस्ट को अटेम्प्ट किए होंगे। तो आप लोग मुझे अपना मैथ में आपने कितना स्कोर किया वो मुझे आप लोग कमेंट कर, करके ज़रूर से बताओ कि आप लोगों के मैथ में कितने स्कोर हुए हैं। और मुझे पूरा यकीन है अगर आपने मेरा सारा सीरीज फॉलो किया है तो आपने मैथ में थर्टी में ट्वेंटी एट प्लस तो जरूर लाए होंगे। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि सारे क्वेश्चन को क्या बेस्ट अप्रोच होना चाहिए सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और मैं आपको पहले से भी बता चुका हूं कि देखो, जो भी ऑल इंडिया लेवल पर टेस्ट होते हैं, कहीं भी होते हैं, आपको उसको अटेम्प्ट करना जरूर बनता है, ताकि आपको अपना पता चलेगा कि आपकी प्रैक्टिस किस जगह पे स्टैंड कर रही है। तो जरूर से दीजिएगा, अगर आपने बाई चांस नहीं दिया तो जरूर से आप जाके दे सकते हो अभी भी, ठीक है। अभी आपको रैंक नहीं मिलेगा, मगर आप एटलीस्ट देख सकते हो कि क्वेश्चन किस तरीके से आपके थे, ठीक है। चलिए, पहला क्वेश्चन आपसे यह पूछा गया था, दो दर्जन किताबों और सोलह नोटबुकों को छात्रों में इस प्रकार वितरित किया जाना है कि वितरण के बाद एक भी ना बचे। किताबों और नोटबुक के अधिकतम कितने सेट बनाए जा सकते हैं? यानी सिंपली क्वेश्चन में क्या पूछा था, दो दर्जन किताब यानी चौबीस ठो आपका बुक हो गया और सोलह आपका नोटबुक हो गया। आपसे पूछा था कि अधिकतम कितने सेट बनाए जा सकते हैं जिससे आपका एक भी किताब नहीं बचने चाहिए, यानी डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद एक भी किताब आपका नहीं बचने चाहिए। तो सिंपली क्या करो, दोनों का एचसीएफ ले लो। एचसीएफ लेने के लिए क्या करते हैं हम लोग, देख लेते हैं दोनों का डिफरेंस। दोनों का डिफरेंस क्या है, एट है। अब एचसीएफ क्या होगा, या तो इसका डिफरेंस होगा या तो इसके मल्टीपल में होगा। तो सिंपली इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड, क्योंकि एट इसका एचसीएफ है दोनों नंबर का। चलिए, एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, रुपए दस हजार का दस परसेंट वार्षिक ब्याज दर से तीन वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। तो देखो दस परसेंट आपको रेट दे रखा है और तीन साल आपको समय दे रखा है। हम लोगों को पता है तीन साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा, तैंतीस दशमलव एक परसेंट हो जाएगा। बोलो, ये मैं बता चुका हूँ कि नहीं बता चुका हूँ? तो दस हजार का तैंतीस दशमलव एक परसेंट निकाल लोगे तो क्या हो जाएगा, तैंतीस सौ दस रुपए, यानी correct answer option number B. चलिए, और ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस पेपर के क्वेश्चन है, ठीक है, बताऊंगा लास्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन एक ये पूछा गया था, एक वस्तु साढ़े बारह परसेंट लाभ पर बाईस सौ पचास रुपए में बेची गई है, लाभ की राशि क्या थी? यानी कोई वस्तु को साढ़े बारह परसेंट के लाभ पर बेचा गया तो साढ़े बारह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, एक बटा आठ, यानी आठ में एक का प्रॉफिट हो रहा है, यानी सीपी मेरा क्या हो गया, आठ हो गया, प्रॉफिट क्या हो गया, एक हो गया, यानी सेलिंग प्राइस मेरा क्या हो गया, नौ रेशियो नौ रेशियो बाईस सौ पचास के बराबर है। आपसे सिंपली पूछा है लाभ का राशि बताओ, यानी एक रेशियो का वैल्यू पूछ रहा, तो नौ से काट दो, नौ दो अठारह, नौ पाँच पैंतालीस, यानी ढाई सौ रुपया profit. Correct answer option B.
तो आपका भी अप्रोच ऐसे ही होना चाहिए, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, मध्य आपको निकालना था। मध्य निकालना आप जानते हो, मध्य और औसत दोनों का कॉन्सेप्ट सेम ही होता है। Sum of the number divided by total number, सभी का सम कर दो, पाँच दो सात चार ग्यारह सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छत्तीस। टोटल कितने नंबर है? आठ नंबर है, तो आठ चौके बत्तीस यहाँ हो गया, ठीक है। और आपका यहाँ पर क्या हो गया, चार बटा आठ, यानी कितने हो जाएंगे, साढ़े चार, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन फर्स्ट। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एक निश्चित पुरस्कार राशि पी क्यू आर तीन पाँच सात के अनुपात में दी जानी है, यदि आर को पी से एक हजार रुपए अधिक मिले हैं तो क्यू के हिस्सेदारी क्या है बताओ। तो ये हो गया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर, ये हो गया तीन, ये हो गया पांच, ये हो गया सात। क्वेश्चन में आपको आर और पी का डिफरेंस दे रखा है, तो देखो आर और पी का डिफरेंस कितना दिख रहा है रेशियो में, सात रेशियो तीन रेशियो, यानी चार रेशियो एक हजार के बराबर है, क्योंकि क्वेश्चन में पहले से बोल रखा है कि आर को पी से एक हजार रुपये अधिक मिले हैं, तो आर का रेशियो पी से कितना ज्यादा है, चार रेशियो, चार का मतलब एक हजार, तो एक रेशियो का मतलब क्या हो जाएगा, ढाई सौ। आपसे क्वेश्चन में पूछा है क्यू का हिस्सेदारी बताओ, यानी पांच रेशियो का वैल्यू, तो ढाई सौ गुना पांच बारह सौ पचास, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। एक क्वेश्चन आपसे यह पूछा गया था, पंद्रह परसेंट के छूट के बाद दो पेन का एक पैकेट तीन सौ चालीस रुपए में खरीदा गया था, तो प्रत्येक पेन का क्रय मूल्य ज्ञात करें, यानी आपको सीपी बताना है आपको प्रत्येक पेन का। अब आप जानते हो दो पेन अगर तीन सौ चालीस रुपए में खरीदा गया तो मतलब एक पेन का दाम क्या रहा होगा, एक सौ सत्तर रुपए में खरीदा गया होगा। अब पंद्रह परसेंट छूट में खरीदा गया था, तो आप समझ सकते हो अगर पंद्रह परसेंट छूट में खरीदा गया होगा तो इसका मतलब पचासी परसेंट का ही वैल्यू दे रखा है एक सौ सत्तर रुपया। आपको बताना था हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या होगा, तो क्या हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। Correct answer option first. तो ऐसे आपका अप्रोच होना चाहिए, पेन भी नहीं चलाना है आपको यहाँ तक, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, यदि आयत के विकर्ण की लंबाई और इसका अर्ध परिमाप क्रमश ग्यारह सेंटीमीटर और तेरह सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। यानी आपको क्या बोला था कि एक कोई रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का आपको डायगोनल दे रखा था, कितना दे रखा था, ये ग्यारह दे रखा था, और साथ में आपको इसका पेरीमीटर का आधा, यानी पेरीमीटर पहले होता है क्या है, टू एल प्लस बी होता है, यानी दो ठो लेंथ दो ठो ब्रेथ, तो इसका आधा दे रखा था। इसका मतलब आपको समझ आया, ये एल प्लस बी आपको दे रखा था थर्टी। अब आप जानते हो आपका रेक्टेंगल का डायगोनल क्या होता है, under root L square plus B square, यही चीज आपको ग्यारह दे रखा है। मतलब घुमा फिरा के मैं इसको हटाता हूं, घुमा फिरा के आपके पास डेटा में क्या दे रखा है, L square plus B square equal to ग्यारह, और यहां पर एल प्लस बी एल प्लस बी यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक सेकंड, विकर्ण आपका ग्यारह है ना, ठीक है, और ये तेरह दे रखा है। अब आपको से क्या पूछा, क्षेत्रफल पूछा है, तो क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी होता है। तो देख सकते हो इतना एक छोटा सा आपका यहाँ पर क्या बन गया, अलजेब्रा का क्वेश्चन बन चुका है। अब आप यहाँ पर स्क्वायर कर दोगे तो क्या हो जाएगा, ये एक सौ इक्कीस बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, दोनों से अगर स्क्वायर कर दोगे तो ये तो हट जाएगा। अब आप डायरेक्ट ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला पुट कर सकते हो। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर डायरेक्ट पुट कर रहा हूँ एक सौ इक्कीस, क्योंकि L square plus B square का वैल्यू मैं डायरेक्ट पुट कर दे रहा हूँ, टू एल इंटू बी यानी एल इंटू बी हो जाएगा, और ये आपका एक सौ यहाँ पर सॉरी तेरह है ना, ये आपका कितना हो जाएगा, एल प्लस तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। अब इसको लेस कर दो, यानी क्या हो जाएगा वन टू वन, नौ से एक जाएगा आठ, छः से दो जाएगा चार, और आपका अड़तालीस, यानी आपका टू लेंथ ब्रेथ अड़तालीस, यानी दो से काट देंगे चौबीस, यानी सिंपली इसका आंसर क्या हो जाएगा चौबीस स्क्वायर सेंटीमीटर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, A square minus B square, और यहाँ पर क्या ए माइनस बी फॉर्म में है, आप जानते हो ए प्लस बी हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा ए माइनस बी फॉर्म में हो जाएगा, और नीचे आपका ए माइनस बी फॉर्म है, यानी ये ये कैंसिल होकर क्या बचेगा, केवल एक्स प्लस वाई, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। तो ये सब क्वेश्चन कोई नहीं छोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, एक वस्तु का विक्रय मूल्य चौदह सौ अंठावन रुपए है और इसका क्रय मूल्य तेरह सौ पचास रुपए है, तो लाभ प्रतिशत बताओ क्या होगा। तो देख लो सेलिंग प्राइस से कितना सेलिंग प्राइस कितना ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस से, तो आठ, पाँच से पाँच जाएगा जीरो और चार से तीन जाएगा एक, यानी एक सौ आठ ज़्यादा है, कितने में से, तेरह सौ पचास में से। तो बस देख लो ना ये इसका कितना परसेंट है, वही आपका प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ से क्या काटेंगे, और कुछ कटर तो काट दो, पाँच से काट लेंगे दो बार में तो सत्ताईस बार में कट जाएगा, सत्ताईस से काट देंगे डायरेक्ट आपका कितने बार में सत्ताईस चौके, यानी चार दो आठ percent, correct answer option D. एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, कॉसेक ए का वैल्यू बताना है। सिंपली आप जानते हो ये टेन ए आपको दे रखा है पाँच बटा बारह, पाँच बटा बारह मतलब आप समझ गए पी बाई बी। अब आप जानते हो ट्रिपलेट बन रहा है किसके साथ, पाँच बारह तेरह के साथ। अब साइन, साइन ए पहले होता है क्या, पी बाई एच, यानी आपका आंसर क्या होगा एच बाई पी। एच का मतलब क्या, तेरह, तेरह, तेरह बटा पाँच हो जाएगा, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा एच बाई पी, तो तेरह बटा पाँच हो जाएगा, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Clear. Next question, एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, इसको देखना तो आप लोग पहले। यहां पर क्या बोला गया था कि पति और पत्नी प्रति माह क्रमश पैंतालीस हजार रुपए और पैंतीस हजार रुपए कमाते हैं। वो प्रति माह प्रत्येक के हिस्से में से पांच हजार रुपए अनाथालय को दान करते हैं। यदि हम दान निकाल देते हैं तो पति का आय उनकी संयुक्त आय का कितना प्रतिशत है। अब देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंग्लिश में थोड़ा सा गलती है, क्योंकि क्वेश्चन इंग्लिश में क्या बोला, they donate five thousand rupees every month to the orphanage, यानी यहाँ पर क्लियरली नहीं बोला गया है कि दोनों लोगों से, दोनों लोगों का डोनेशन मतलब दोनों लोगों का इनकम में से पाँच पाँच हजार रुपए डोनेशन जाता है। ये आपका इंग्लिश क्वेश्चन में नहीं बोला गया है।
तो यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा कि ये इंग्लिश क्वेश्चन में थोड़ा एरर है, ठीक है। बात बाकी अगर हिंदी क्वेश्चन की मैं बात करूं तो दोनों के इनकम में से पाँच पाँच हजार रुपए ऑर्फेंज में जाते हैं, यानी आप समझ गए अगर पाँच पाँच हजार ऑर्फन में ऑर्फेंज में चले जाएंगे तो हस्बैंड का इनकम कितना हो जाएगा, चालीस हजार बच जाएगा, और आपका फीमेल जो है आपका वाइफ है उसका थर्टी थाउजेंड आपका बच जाएगा, बच जाएगा ना। अब क्वेश्चन में क्या पूछा था, यदि हम दान निकाल देते हैं, यानी दान को हम निकाल दिए हैं, ठीक है, यानी आपके इतने इतने बच गए, तो पति का आय उनकी संयुक्त आय का कितना प्रतिशत होगा। अब देखो यहाँ पर कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि आंसर जो आपका दिया हुआ है वो फिफ्टी परसेंट दिया हुआ है, तो फिफ्टी परसेंट जब आप चालीस हजार को, चालीस हजार को जब उसके पहले के इनकम से जब आप परसेंट निकालोगे, क्योंकि पहले का इनकम कितना था पैंतालीस और पैंतीस कितना हो जाएगा अस्सी, तो चालीस अस्सी का कितना परसेंट है फिफ्टी परसेंट है, तो आंसर आपका बी हो जाएगा। बट यहाँ पर मैं बता दूं, यहाँ पर जब बोल ही दिया क्वेश्चन में कि यदि हम दान निकाल देते हैं तो पति का आय उनकी संयुक्त आय का कितना प्रतिशत होगा, तो कहीं ना कहीं जो चालीस हजार है वो उसके संयुक्त आय यानी डोनेशन देने के बाद संयुक्त आय का कंपेयर में निकालना है, मतलब समझ गए, यानी चालीस बटा सत्तर, यानी आपको इसमें कंपेयर करके बताना था कि क्या आपका परसेंटेज होगा, बात समझ रहे हो। तो कि यहाँ पर आंसर आपका आएगा fifty seven point one four percent आपका उसका इनकम होगा, जो कि ऑप्शन में है नहीं। और ये क्वेश्चन जैसे कि मैं बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपके एनटीपीसी पेपर में पूछे जा चुके हैं, जो कि वहां के ऑप्शन में fifty seven point one four percent है, ठीक है, बात समझ गए, तो क्लियर है। इसमें पूरा क्लियरली नहीं था कि किसको कंपेयर करके बनाना था, दोनों के लिए आपका ऑप्शन भी था, फिफ्टी परसेंट भी था। अगर आप इनकम पहले का मानते यानी अस्सी हजार मानते तो आपका फिफ्टी परसेंट आएगा, और बाद का यानी क्योंकि वो डोनेशन दे दे रहा है ना, देने के बाद आपका कंपेयर करेंगे तो सेवेंटी से ना कंपेयर करेंगे तो फोर्टी बाई सेवेंटी, चार बटा सात, तो भी आपको समझ आ गया fifty seven point one four percent होगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो, क्योंकि मुझे पता है सारे प्रीवियस पेपर का क्वेश्चन है, मैं बार बार इसीलिए आप लोगों को बोलता हूँ कि प्रीवियस पेपर का क्वेश्चन का प्रैक्टिस करो। कहीं भी अगर आप कोई भी मॉक टेस्ट पेपर खरीद लो, क्योंकि मैंने सारे मॉक टेस्ट पेपर को अच्छे तरीके से बजा के देखा है, ठीक है, तो मुझे पता है सब कुछ प्रीवियस पेपर ही है, तो क्यों ना आप प्रीवियस पेपर डायरेक्ट कर लो। चलिए इस क्वेश्चन को देखो, ये भी आपका पूछा गया था, यदि एक वृत्त की परिधि अठारह अठारह पाई सेंटीमीटर है तो वृत्त का क्षेत्रफल बताओ क्या होगा। यानी टू पाई are आपको दे रखा है अठारह पाई के बराबर, तो पाई से पाई कैंसिल, दो से आठ कैंसिल, मतलब रेडियस क्या निकल के आ गया, नौ निकल के आ गया। आपसे पूछा है वृत्त का क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर, यानी नौ का स्क्वायर इक्यासी पाई आर स्क्वायर यानी इक्यासी पाई। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन, यहाँ पर आपको सॉल्व करना था, तो कॉस जीरो क्या होता है, वन, वन का स्क्वायर वन यानी five into one five, four, sine thirty क्या होता है one by two, one by two का स्क्वायर यानी one by four plus six, cos forty five क्या होता है रूट टू, रूट टू, तो रूट टू का स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, तो चार से चार कैंसिल यानी क्या हो जाएगा छः दो बारह और बारह पाँच सत्रह, सत्रह में से एक जाएगा सोलह, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी।
एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, एक मोटरसाइकिल एम की गति दूसरे मोटरसाइकिल एल से दोगुनी है, यदि एम 100 किलोमीटर की दूरी एक घंटा 15 मिनट में तय करता है तो एल का गति बताओ क्या होगा। यानी ये एम हो गया, ये एल हो गया, एम की गति दूसरी मोटरसाइकिल एल से दुगुनी है, यानी अगर इसका स्पीड वन है तो इसका स्पीड क्या होगा, टू होगा। ये आपको क्वेश्चन में ही हिंट दे रखा है उन लोगों का स्पीड का रेशियो। अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि एम अगर 100 किलोमीटर का दूरी एक घंटे 15 मिनट में तय करता है तो यहाँ से आपको एम का स्पीड पता चल जाएगा, तो आप एल का भी स्पीड निकाल सकते हो क्योंकि आपके पास दोनों का स्पीड का रेशियो है। तो स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस बाई टाइम, यानी सौ बटा पचहत्तर, क्योंकि पचहत्तर मिनट लग गया तो घंटा हो गया, पंद्रह से काटोगे चार, पंद्रह से पाँच, यानी स्पीड कितना निकल के आ गया, अस्सी का स्पीड, यानी एम का स्पीड आपको पता चल गया अस्सी, यानी दो रेशियो का मतलब अस्सी है, तो एक रेशियो का मतलब क्या होगा चालीस, क्योंकि उसका स्पीड क्या था आधा था, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एचसीएफ निकालना था। आप जानते हो एचसीएफ निकालने का बेस्ट तरीका होता है, चाहे कितने भी नंबर क्यों ना मिल जाए, आपको डिफरेंस से ही पता चल जाएगा कि एचसीएफ क्या होगा। तो यहाँ पर अगर मैं डिफरेंस देखूं या फिर ऑप्शन भी आप देख सकते हो, अगर मैं एचसीएफ सबसे बड़ा नंबर यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर नाइन को अगर देखोगे तो नाइन आपका टेबल में नहीं आता सिक्सटी नाइन का, सिक्स देखोगे तो सिक्सटी, सिक्सटी, सिक्सटी नाइन का टेबल मतलब sixty nine, sixty nine six से नहीं कटेगा, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, केवल और केवल ऑप्शन नंबर थर्ड ही होगा। तो चेक करने का भी जरूरत नहीं है, वरना डिफरेंस ही देख लेना, डिफरेंस होगा एचसीएफ, नहीं तो उसका मल्टीपल हमेशा आपका एचसीएफ कहलाएगा। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एक नर्सिंग होम में 27 नर्सों में से एक ने इस्तीफा दे दिया, ठीक है, यदि रोगी का अनुपात में स्टाफ नर्स एक और छह हो तो कितने अधिकतम मरीजों की भर्ती कराई जा सकती है। अब देखो ये क्वेश्चन में क्या बोला है, टोटल आपके कोई नर्सिंग होम में 27 नर्सों में से एक ने इस्तीफा दे दिया, ठीक है, मतलब रिजाइन दे दिया, यानी अब कितने बच गए, 26 लोग बच गए नर्स में। अब क्या बोल रहा है, यदि रोगी का अनुपात यानी पेशेंट, आपके पेशेंट और नर्स का अनुपात क्या बोल रहा है कि जैसे कि अगर आपका मैं बात करूं तो एक, एक नर्स के लिए छह पेशेंट का अनुपात है। ये आपको क्वेश्चन में ही बोल रखा है कि यदि रोगी का अनुपात में स्टाफ नर्स एक और छह का अनुपात में है तो कितने अधिकतम मरीजों की भर्ती कराई जा सकती है। मतलब समझ गए, छह पेशेंट के लिए एक नर्स आपका इसी अनुपात में है, तो टोटल कितने आपके नर्स है, 26 नर्स है, तो 26 का गुना यहाँ, तो यहाँ भी 26 का गुना, यानी छह छह छत्तीस, छह दो बारह और पंद्रह, यानी एक सौ छप्पन मरीज आपके भर्ती कराए जा सकते हैं, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन फर्स्ट। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एक्स का वैल्यू निकालना था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार तीन बारह एक्स, तीन दो छह एक्स, यहाँ पर आ जाएगा सिक्स एक्स। पूरा बनाने का जरूरत नहीं है, जब आप चीजें समझ रहे हो तो थोड़ा शॉर्ट करो, ठीक है, धीरे धीरे आदत लगाओगे तो हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार दो आठ, वहां पॉजिटिव में चल जाएगा और आठ दो सोलह हो जाएगा, यानी चौबीस, चौबीस को छह से काट देंगे तो चार हो जाएगा, यानी एक्स का वैल्यू डी। क्लियर।
एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, जेड ने चार वर्ष बाद दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज सहित दस हजार नौ सौ बीस रुपए चुकाए, उसने कितने रुपए उधार लिए थे? ठीक है, यानी चार वर्ष की बात कर रहा है, यानी टाइम आपको पता चल गया चार साल, और रेट आपको दे रखा था दस परसेंट। आप जानते हो साधारण ब्याज में टोटल चार साल का रेट ऑफ परसेंट कितना हो जाएगा, फोर इंटू टेन, यानी आपका चालीस परसेंट टोटल आपका ब्याज लगेगा, और हंड्रेड परसेंट खुद प्रिंसिपल होता है तो चालीस परसेंट और, और ब्याज को ऐड करके देगा, यानी मैं कह सकता हूं कि एक सौ चालीस परसेंट का वैल्यू आपको दे रखा था दस हजार नौ सौ बीस रुपए। आपसे सिंपली क्वेश्चन में ये पूछना चाह रहा था कि बताओ कि उसने उधार कितने लिए हैं, वो आपसे क्वेश्चन में पूछना चाह रहा था। तो बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ से सिंपली जीरो से जीरो कैंसिल, चौदह से काट देंगे, चौदह से अठहत्तर बार में कट गया, यानी एक परसेंट का वैल्यू अठहत्तर, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा अठहत्तर सौ, यानी ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, छोटा सा अलजेब्रा का question, A square B square और ए माइनस बी आपको दे रखा था, ए बी का प्रोडक्ट पूछा था। इस क्वेश्चन को देखने से आपको दिमाग में खुद ही ए और बी का वैल्यू आपके दिमाग में घुस जाएगा। अगर नहीं भी घुसा तो फिर आप डायरेक्ट स्क्वायर कर सकते हो। बात समझ आ रहा है? अगर यहाँ पर अगर स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दोगे तो क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B हो जाएगा, और चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा। इतना का वैल्यू आपको दे रखा है, minus two A B equal to सोलह हो गया, सोलह इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, दस से छह जाएगा चार, सात से एक जाएगा सात से एक जाएगा छः, यानी टू ए बी, टू से काट देंगे तो कितना आ जाएगा बत्तीस आ जाएगा, यानी correct answer option number D. Clear. ये तो हो गया तरीका, मगर आप क्वेश्चन को देख के ही आपको पता नहीं चल गया कि ए का वैल्यू अगर मैं आठ रख दूं और बी का वैल्यू अगर मैं चार रख दूं तो आठ का स्क्वायर चौंसठ और चार का स्क्वायर सोलह, बात खत्म। अब आप समझ जाओगे कि ए और बी आपका कौन होगा, आठ कौन होगा, चार कौन होगा, क्योंकि यहाँ पर भी आठ माइनस चार क्या हो जाएगा, चार हो गया, तो आठ चौके क्या होगा बत्तीस हो गया। तो जरूरी नहीं है कि हर बार वैल्यू आपको समझ आ ही जाए। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एम एक काम को पांच दिन में कर सकता, आर उसी काम को बीस दिन में कर सकता, दोनों मिलकर उसी उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। तो दोनों मिल के बोल रहा है, दोनों का इंडिविजुअल वर्क दे रखा, दोनों का काम पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा पांच गुना बीस बटा पच्चीस, क्या हो जाएगा चार हो जाएगा सिंपली, क्योंकि आपको पता है कभी भी दो लोगों का इंडिविजुअल आपको अगर दे रखा है टाइम तो फॉर्मूला क्या होता है A into B A plus B, ये सब आपको पता होना चाहिए, डायरेक्ट आपको एलसीएम एलसीएम लेने का जरूरत ही नहीं है। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, पांच में से चार क्रिकेटर खिलाड़ी क्रमश तेरह नौ पांच ग्यारह पारियों खेल चुके हैं और डेटा सेट का मध्य नौ हो तो पांचवें खिलाड़ी द्वारा खेली गई पारियों की संख्या कितनी है। तो बताओ, तो पांच में से चार क्रिकेटर खिलाड़ियों का क्रमश कितना दे रखा है तेरह नौ पांच ग्यारह, यानी तेरह नौ कितना हो गया बाईस और बाईस और ये छब्बीस, यानी कितना हो गया छह दो आठ और चार अड़तालीस हो गया।
अड़तालीस हो गया। अब यहाँ पर सॉरी अड़तालीस कैसे हो जाएगा, ये अड़तीस हो गया ना, अड़तीस हो गया। अब क्या बोला है, डेटा सेट का मध्य नौ है और पांच लोग थे, तो मध्य अगर नौ है तो कितना हो जाएगा, नौ गुना पांच यानी पैंतालीस हो गया, यानी सभी का पैंतालीस है और चार लोगों का अड़तीस पारिया है। तो आपसे पांचवा खिलाड़ी के द्वारा पारिया पूछी गई थी, तो पैंतालीस में से अड़तीस जाएगा तो क्या होगा, सात, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन थर्ड। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एक आदमी प्रातः आठ बजे अपनी यात्रा आठ किलोमीटर प्रति घंटा के गति से शुरू करता है और 24 किलोमीटर दूर गंतव्य स्थान पर पहुंचता है, वो गंतव्य स्थान पर कितने बजे पहुंचेगा? आठ बजे शुरू कर रहा है और आठ किलोमीटर का स्पीड है और 24 किलोमीटर टोटल ट्रेवल करता है, तो 24 किलोमीटर अगर आपका ट्रेवल कर रहा है तो आप ही मुझे बताओ टाइम कितना लगेगा, डिस्टेंस बाय स्पीड, यानी चौबीस बटा आठ यानी तीन घंटा समय लगेगा। अब सुबह आठ बजे निकला है तो पहुंचेगा कितना बजे, ग्यारह बजे पहुंचेगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी भी कई लोग मार देते हैं जल्दी जल्दी में, तो देख लेना एएम और पीएम का ध्यान। चलिए एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, विज्ञान और कला का क्षेत्रों का अनुपात पांच और तीन है, यदि उन, यदि उनकी कुल संख्या पंद्रह सौ अट्ठाईस है तो कला के क्षेत्रों, कला के छात्रों की संख्या पता लगाएं। तो ये हो गया साइंस, ये हो गया आर्ट्स, इसका रेशियो दे रखा है पाँच और तीन के अनुपात में, और टोटल लोग दे रखे हैं पंद्रह सौ अट्ठाईस, यानी पाँच और तीन कितना हो गया आठ रेशियो, और यही आठ रेशियो पंद्रह सौ अट्ठाईस के बराबर है। तो आपसे पूछा था कला के छात्रों यानी आर्ट्स के स्टूडेंट का संख्या पूछ रहा है, यानी आपसे सिंपली तीन रेशियो का वैल्यू पूछ रहा है। तो आठ रेशियो का वैल्यू अगर इतना है तो एक रेशियो का वैल्यू इतना हो जाएगा, तो तीन रेशियो का वैल्यू निकाल लो। तो आठ से काटेंगे तो आठ कम आठ और सात और दो यानी आठ नौ बहत्तर और एक, यानी क्या हो जाएगा तीन नौ तीन सत्ताईस और पाँच यानी पाँच सौ तिहत्तर हो जाएगा। Correct answer option D. चलिए एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, पूछा गया था कि चूंकि एक छात्र के अंक गलती से अड़सठ के जगह छियासी टाइप हो गए थे तो कक्षा का मध्य आधा बढ़ गया था, तो कुल कुल छात्रों की संख्या कितनी है बताओ। मतलब कोई एक स्टूडेंट का नंबर अड़सठ के जगह छियासी लिखा गया, ठीक है, टाइप हो गया, जिसके कारण से क्या होता है उनका औसत में आधा का बढ़ोतरी होता है, यानी आधा से आपका औसत बढ़ जाता है। तो क्वेश्चन में सिंपली पूछा है कि बताओ क्लास में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने होंगे। अब आप जानते हो कि आपका 68 लिख दिया गया है, ठीक है, 68 के जगह में छियासी लिख दिया गया, तो टोटल कितने नंबर ज्यादा लिख दिया गया, ध्यान से देखो, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा अठारह, यानी अठारह मार्क्स ज्यादा आपका टाइप कर दिया गया, ठीक है।
अब आप जान रहे हो कि 18 मार्क्स ज़्यादा आने से सभी के मध्य में आधा से बढ़ोतरी हुआ है। अब समझना, सभी के मार्क्स में आधा से बढ़ोतरी हुआ है। अगर मैं अगर इसका अगर 18 ना बढ़ के अगर 36 बढ़ता, 36 मार्क्स बढ़ता, तो इसी प्रोपोर्शनल में बढ़ता, यानी तब तो सभी लोगों का मध्य में आपका एक एक का बढ़ोतरी होता। मेरी बात को समझो, मैं बताना क्या चाहता हूँ कि अब जब 18 नंबर ज़्यादा आपका जब टाइप हुआ तो सभी का आधा आधा मार्क्स बढ़ गए। तो आप सिंपली ऐसे भी समझ सकते हो कि एन स्टूडेंट पहले से क्लास में रहे होंगे और सभी के आधा आधा नंबर बढ़ गए और वही नंबर किसके बराबर होंगे, 18 नंबर के पूरे बराबर होंगे। तो बस यही तो एन का वैल्यू क्या निकल गया, 36 हो गया, यानी क्लास में जो स्टूडेंट होंगे वो 36 होंगे। ये चीज़ आपको समझना था केवल। Correct answer option B. एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, in which quadrant is the point minus four minus three located. ये आपका जो पॉइंट है वो कौन से आपके क्वाड्रेंट में बिलोंग करते हैं ये आपको बताना है। आप जानते होंगे ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया और ये वाई एक्सिस हो गया। एक्स एक्सिस को हम लोग एब्सिसा भी बोलते हैं, ठीक है, एब्सिसा बोलते हैं, और वाई एक्सिस को हम लोग ऑर्डिनेट भी बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब आपको पता है ये वाला वैल्यू यहाँ पर पॉजिटिव होता है और यहाँ भी पॉजिटिव होता है, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट पॉजिटिव पॉजिटिव, यहाँ पर सेकंड क्वाड्रेंट क्या होता है, हो जाएगा एक्स आपका नेगेटिव और वाई आपका positive, third quadrant negative negative, और आपका फोर्थ क्वाड्रेंट क्या हो जाएगा, एक्स आपका पॉजिटिव और आपका वाई आपका नेगेटिव, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में बिलोंग कर रहा, ठीक है, थर्ड क्वाड्रेंट में बिलोंग कर रहा है। फर्स्ट क्वाड्रेंट ये होता है, दूसरा क्वाड्रेंट ये होगा, तीसरा ये होगा, चौथा ये वाला होगा। क्लियर? तो ये सब आपको पता होगा। चलिए एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, यदि पांच आदमी एक काम को नौ दिन में कर सकते हैं तो तीन आदमी उसी काम को कितने दिन में समाप्त कर देंगे? तो तीन आदमी उसी काम को पंद्रह दिन में समाप्त कर देंगे, क्योंकि आपको पता है एम वन डी वन आप लगाना जानते हो बेहतर तरीके से। M one D one H one W one जो भी क्वेश्चन में दिया जाए आप लगा सकते हो। फिलहाल वर्क दोनों जगह कांस्टेंट है तो आपको पता है वन वन नीचे में होगा, तो जो कि आपको कोई दे नहीं रखा है, तो डायरेक्ट आप पुट कर सकते हो। पाँच गुना नौ पैंतालीस, पैंतालीस को तीन से भाग दोगे तो पंद्रह। चलिए एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, यहाँ पर बोला गया था find the sum of prime number between fifty and eighty, यानी 50 से लेकर 80 तक का प्राइम नंबर का आपको क्या बताना था, योग बताना था, ठीक है। 50 से लेकर 80 तक के बीच में जितने प्राइम नंबर आता है उसका योग बताना था। तो सबसे पहला क्वेश्चन इस तरीके से भी एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है। अगर आपसे पूछ ले कि 1 से लेकर 100 तक के बीच में कितने प्राइम नंबर होते हैं तो बताओ कितने होते हैं, 25 होते हैं। अगर मैं पूछूं कि 1 से लेकर 50 तक के बीच में कितने प्राइम नंबर होते हैं तो 15 होते हैं। यानी आप समझ गए 1 से लेकर 50 तक में 15 होते हैं और 50 से लेकर 100 तक में कितने होते हैं, 10 होते हैं, तभी जाके 15 10 25 हो गए।
अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर 50 से लेकर 80 तक में, तो आप जल्दी देख लो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहला नंबर तो 53 हो जाएगा, 53 के बाद यहाँ पर आपका कौन सा जाएगा, 53, 59 हो जाएगा, 59 के बाद आपका 61 हो जाएगा, ठीक है, ये क्योंकि ट्विन पेयर बनता है। 61 के बाद 63 हट जाएगा, 66, 65, 67, 67 हो गया, 69 छोड़ के आपका 71 हो गया, 73 हो गया, और कितने हो जाएंगे, 73, 75 नहीं होगा, 76 नहीं होगा, 77 नहीं, 78 नहीं, 79 हो जाएगा, और आपका कितना तीन तीन छः सात हो गया, तो बस ख़त्म, क्योंकि उसके बाद आपका तीन नंबर 80 के बाद होता है, ठीक है। यानी 50 से लेकर 100 तक के बीच में टोटल 10 प्राइम नंबर होते हैं, जिसमें से आपका 80 के बाद 100 तक में तीन होते हैं, तो यहाँ तो सात ही होंगे जो कि मैंने लिख रखा है। अब सभी का सम कर दो, नौ तीन बारह, बारह एक तेरह, तेरह सात बीस, बीस और ये दस तीस, तीस और तीन तैंतीस, तीन। तो अब ऑप्शन का हेल्प लेंगे तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए हटाइए। अब ये आपका कुछ क्वेश्चन था आपका डेटा इंटरप्रिटेशन से, इसको भी देख सकते हो कि किस तरीका से आपका डेटा इंटरप्रिटेशन था। निमांकित सरणी चार पर्यटक बस एक दो तीन द्वारा शुक्रवार से मंगलवार के बीच अपने गंतव्य की ओर जाने में तय की गई दूरी किलोमीटर में दर्शा रही थी। जैसे देख सकते हो ये आपका टोटल चार बस है, शुक्रवार से लेकर मंगलवार तक आपका जो बस चली है उसका किलोमीटर को दर्शाया जा रहा है। समझ आ रहा है आपको टेबल में? क्वेश्चन में पहले क्या पूछा है, which bus average average the lowest in all five days, यानी कौन सा बस का एवरेज सबसे लोएस्ट है पांचों दिन को मिलाकर। तो आप जल्दी काउंट कर सकते हो। अब देखो सबसे पहला बस की अगर बात करो तो यहाँ पर डायरेक्ट देख लो, जिसका सबसे कम होगा सम वही आपका सबसे औसत में भी कम होगा, सीधी सी बात है। अब आप यहाँ पर काउंट कर सकते हो, तो यहाँ पर मैं काउंट कर लेता हूँ। यहाँ पर क्या हो जाएगा देखो, जीरो, यहाँ का जीरो का जीरो हो गया, एक नौ दस, दस पाँच पंद्रह, लगा हाथ में एक, पाँच दस चौदह उन्नीस, उन्नीस सात छब्बीस हो गया, ठीक है। पाँच, फिर इसको मैं जोड़ रहा हूँ, ये आपका, फिर इसका मैं जोड़ रहा हूँ, ठीक है, जीरो पाँच पाँच हो गया, पाँच दस पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस हो गया, इसका जोड़ता हूँ, पाँच पाँच दस हो गया, पाँच और पाँच दस हो गया, ठीक है, सात सात आठ दस दस हो गया, एक और कैरी हो गया, सात छः तेरह चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस और पाँच चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस हो गया। अब सबसे कम तो मुझे, मेरे को अब, अब बस टू का दिख रहा है, ठीक है, एक बार और कन्फर्म ये भी कर लेते हैं। तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह और सोलह पाँच इक्कीस, पाँच छब्बीस, छब्बीस पचास हो रहा है, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number, option number two, क्योंकि सबसे कम आपका सम कितना है पच्चीस सौ पचास, जो कि सबसे औसत भी कम होगा, यानी बस टू का सबसे कम औसत होगा, ठीक है।
एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, यहाँ पर बोला गया था which bus has seen a gradual increase in distance cover from Friday to Tuesday, यानी कौन सा बस का आपका लगातार शुक्रवार से लेकर मंगलवार तक तय की गई दूरी में क्रमिक वृद्धि हो रही हो, कौन से बस का। तो देख लो, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे चारों बस में से 475 हुआ, 500 हुआ, 525 डिस्टेंस, 600 डिस्टेंस, 700 डिस्टेंस, तो बस थ्री का जो था वो हर बार आपका लगातार बढ़ता ही गया है, यानी बस थ्री करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और शायद मेरा आज का ये लास्ट क्वेश्चन होगा, थर्टी नंबर क्वेश्चन। इसको, इसमें क्या पूछा गया था, किस दिन चारों बस द्वारा तय की गई कुल दूरी अधिकतम थी। तो कौन सा, कौन सा दिन में चारों बस के द्वारा तय की गई कुल दूरी अधिकतम थी, तो इसको भी फिर से आपको ऐड करना था, तो यहाँ पर भी आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर आप ऐड कर लो, सबसे ज़्यादा आपका कौन सा होगा, तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे तो सबसे ज़्यादा वाला पूछ रहा है, ऑप्शन चार ठो दे रखा है, यानी फ्राइडे का तो कोई रोल ही नहीं है, फ्राइडे को आप ऐसे ही हटा दो। यहाँ पर देखोगे पाँच दस पंद्रह बीस, यानी बीस पचास हो गया ये, ठीक है, ये देख लो पाँच यहाँ हो गया, नौ पाँच चौदह दो सोलह, एक पाँच दस पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस हो गया, यानी ये भी तो आंसर कभी नहीं हो सकता। संडे का बाद मंडे का देखते हैं, यहाँ पर क्या हो गया जीरो एक छः छः बारह, छः बारह अठारह, अठारह पाँच तेईस, यानी तेईस दस हो गया, जो कि ये भी आंसर नहीं हो सकता। यहाँ पर देख लो सात चार ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, अठारह पाँच तेईस, देखो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड, क्योंकि मंडे का सबसे ज़्यादा है तेईस सौ दस और ये तेईस सौ है, तो correct answer option number third. Clear. तो बस इसी के साथ मेरा ये भी खत्म होता है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अच्छा स्कोर किए होंगे टेस्ट में, और ये जो टेस्ट था ये भी प्रीवियस पेपर का ही क्वेश्चन था, आ, मेरे ख्याल से फिफ्थ अप्रैल का आपका एनटीपीसी का पेपर था, ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था, और मैंने आपको ऑलरेडी फिफ्थ अप्रैल का पेपर थर्ड शिफ्ट का मैंने कराया था पेपर, चूंकि ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर का क्वेश्चन था, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आपके बनते हैं, कुछ अलग नहीं बनते हैं, ठीक है। चीज़ें आपको हो सके वक्त के अनुसार थोड़े से आपके और ट्रिकी बनेंगे, बाद बाकी क्वेश्चन का जो होगा पैटर्न वो इसी तरीके से मिलता जुलता रहेगा। तो अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे चीज़ की प्रैक्टिस कीजिए, डेफिनेटली आप थर्टी में ट्वेंटी एट प्लस ही स्कोर करोगे, ठीक है। तो अपने अंदर भी कॉन्फिडेंस होना चाहिए। चलिए यहाँ पास मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं फ्रेंड आप किसी नेक्स्ट वीडियो में। सेशन पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।